Welcome to current by Shri. आज 16mar.2024 और आज के डेट में मैं आप लोग के एग्जाम को देखते हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर के आई हूँ। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन है आप लोग को सबसे पहले मिल सके। Thank you. तो आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का जो पहला क्वेश्चन मैं आप लोग के सामने प्रेजेंट कर रही हूँ, तो पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह मार्च। इसके बाद ये हर साल पंद्रह मार्च को मनाया जाता है। ये दिन किस लिए मनाया जाता है? तो ये दिन कंज्यूमर के अधिकारों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। और इसके बाद में इसका थीम क्या हो जाएगा? तो इसका थीम हो जाएगा उपभोक्ताओं के लिए निष्पक्ष और जिम्मेदार एआई। और इसके बाद ये पहली बार कब मनाया गया था? तो नाइनटीन एटी थ्री में मनाया गया था। और भारत में नेशनल कंज्यूमर डे भी मनाते हैं जो चौबीस दिसंबर को मनाते हैं। इसके बाद गाइस जो आपके सामने जो दूसरा क्वेश्चन है वे है कि हाल ही में किस देश में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने डॉक्टरेट मुर्मू जी को डॉक्टरेट की उपाधि से उपाधि प्रदान की गई? तो आंसर हो जाएगा मॉरिशस। अभी द्रौपदी मुर्मू जी आ, कुछ दिन पहले मॉरिशस की यात्रा पे गई थी, तो वो वहाँ पे 56 राष्ट्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में वहाँ पे शामिल हुई हैं और इसके बाद उनको ये उपाधि से सम्मानित किया गया है। और ये मॉरिशस के राष्ट्र दिवस में शामिल होने वाली जो है वे छठी भारतीय बनी हैं और ये 12 मार्च को हुआ था। इसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के पहले इंडोर एथलेटिक्स केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर में। उड़ीसा के सीएम जो नवीन पटनायक जी हैं, इन्होंने भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में इसका उद्घाटन किया है। इसके बाद जो चौथा क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य ने कश्मीर में सरकारी गेस्ट हाउस बनाने की घोषणा की है? तो ये जगह महाराष्ट्र। पहले क्या था कि जो जम्मू कश्मीर में था कि कोई भी अदर स्टेट का कोई भी वहाँ पे महाराष्ट्र में जो है वो ज़मीन नहीं ले सकता था, लेकिन जब से 370 धारा जो घट हटा हुआ है उसके बाद से अब ये राइट मिल गया है कि आ, वहाँ पे आ, मतलब कि कुछ भी अब कर सकता है कोई भी अदर स्टेट। तो यहाँ पे जो महाराष्ट्र है पहला ये राज्य होगा जो महारा जो कश्मीर में गेस्ट हाउस बना रहा है। तो इस महाराष्ट्र का कैपिटल मुंबई हो जाएगा, सीएम एकनाथ शिंदे, गवर्नर रमेश बैस। और सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? तो नासिक में किया गया था। और इसके बाद में महाराष्ट्र सरकार ने स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में एआई के साथ क्या किया, एआई के उपयोग के लिए किसके साथ समझौता किया? तो गूगल के साथ समझौता किया है।
इसके बाद गाइज पांचवा क्वेश्चन आपके सामने है कि हाल ही में कौन एनसीएल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा बी साईराम। और एनसीएल का फुल फॉर्म में बता दूं, Northern Coal Fields Limited. Guys आज का फाइव क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है और मैं फाइव क्वेश्चन के बाद मैं आपसे एक जीके का क्वेश्चन पूछती हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। तो आज का जीके का क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? और कल का जीके का क्वेश्चन मैं बताती हूँ, भारत का दूसरा नागरिक कौन होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उपराष्ट्रपति। गाइज मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जीके का जो भी मैं क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ ये एग्जाम में आया हुआ रहता है, क्योंकि मैक्सिमम एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं, उसको ध्यान में रखते हुए मैं जो क्वेश्चन एग्जाम में आया उसको मैं सेलेक्ट करके आप लोग के सामने प्रेजेंट करती हूँ। इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि जीके का जो प्रीवियस जो क्वेश्चन होता है उसका मैं आंसर बताती हूँ। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको जो जीके का जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको मिल सके। और इसके बाद में आज 16 मार्च है, तो मैं 15 मार्च तक आपका 15 दिन का मैं आप लोग को डेज और थीम के साथ मैं क्वेश्चन बताऊंगी और इसके बाद आ, फिर महीने के लास्ट में मैं 30 दिन का बता दूंगी। तो फिर आज का जो है एक मार्च को शून्य भेदभाव दिवस यानी कि जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। और इसके बाद में इसका थीम क्या होगा, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे का थीम ये होगा कि हर किसी के स्वास्थ्य की रक्षा करना और सभी के अधिकारों के रक्षा करना। और इसके बाद एक मार्च को एक और डे मनाया गया था, विश्व समुद्री घास दिवस यानी कि वर्ल्ड सी ग्रास डे। इसके बाद इसका थीम हो जाएगा स्वस्थ समुद्री घास स्वस्थ ग्रह। इसके बाद तीसरा तीन मार्च को हो जाएगा विश्व वन्यजीव दिवस यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। और इसके बाद इसका थीम हो जाएगा कनेक्टिंग पीपल एंड प्लेनेट। और तीन मार्च को एक और, और डे मनाया गया था, उसका है वर्ल्ड हियरिंग डे। और चा, चार मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस यानी कि नेशनल सिक्योरिटी डे। चार मार्च को एक और डे है विश्व मोटापा दिवस यानी कि वर्ल्ड ओबेसिटी डे। और इसके बाद पाँच मार्च को निरस्त्रीकरण और अप्रसार जागरूकता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, जन अंतर्राष्ट्रीय दिवस। इसके बाद में सात मार्च को जन औषधि दिवस, आठ मार्च को इंटरनेशनल वुमेन्स डे और आठ तेरह मार्च को धूम्रपान निषेध दिवस यानी कि नो स्मोकिंग डे। चौदह मार्च को वर्ल्ड किडनी डे, पंद्रह मार्च को वर्ल्ड कंज्यूमर्स राइट डे। तो गाइज आज का आ, मैं पंद्रह दिन का जो भी डेज है वो मैं थीम के साथ आप लोग को बता चुकी हूँ। और इसके बाद में इस महीने के लास्ट में मैं आप लोग को तीस दिन का पूरा बताऊंगी मैं। तो मैं यहाँ तक से अब वीडियो को मैं स्टॉप करती हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को सबसे पहले मिल सके। Thank you, जय हिंद।